हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की video में आपको बताने वाला हूं कि अपने mobile को हम पीसी में किस प्रकार से चला सकते हैं। गुरमेश भाई ने पूछा था कि हम अगर गेम जो mobile में खेलते हैं तो लगना चाहिए कि हम पीसी में प्ले कर रहे हैं, तो उसी के बारे में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कुमार, आप देख रहे हैं anuaktechnicalshow। So guys, video start करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले मैं आपको mobile में बता देता हूँ कि आपको कौन सी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी। आपको यहाँ पर सर्च करना है अपावर मिरर के नाम से, आपको ये एप्लीकेशन सर्च करनी है प्ले स्टोर में mobile के अंदर। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और पीसी के अंदर जो आपको इंस्टॉल करनी है एप्लीकेशन उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको अपावर मिरर का ऑप्शन इंस्टॉल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये एप्लीकेशन आपको यहाँ से इंस्टॉल करनी है। तो चलिए इसे मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे नीचे की साइड दिए भी गए हैं कि mobile के अंदर जो आप गेम खेलते हो वो आप पीसी में देख सकते हैं। यहाँ पे जो फ़ोटोज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे दी गई है। तो यहाँ पे एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रही है। ये एप्लीकेशन आपको mobile में प्ले स्टोर से इंस्टॉल करनी है। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो चुकी है और अब मैं आपको ले चलता हूँ computer की स्क्रीन पे। मैं आपको बताता हूँ कि computer में आपको किस प्रकार से एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है। तो यहाँ पे आ चुके हैं computer की स्क्रीन पर और यहाँ पे आपको गूगल में सर्च करना है अपावर मिरर। ये सर्च कर लेना, आपको फर्स्ट वेबसाइट आपको मिल जाती है। ये एप्लीकेशन इसके अंदर आपको मिल जाएगी। फर्स्ट वेबसाइट आपको ओपन कर लेनी है। यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा और इस वेबसाइट का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ जाओगे, आपको डाउनलोड करना होगा। और यहाँ पे मैं इसे डाउनलोड लगा देता हूँ। तो यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो चुकी है और ये इंस्टॉल कर लेंगे डाउनलोड होने के बाद और देखते हैं कि किस प्रकार से हमें ये यूज़ करना है। डाउनलोड यहाँ पे चल रहा है, अब कर देते हैं इसे इंस्टॉल। तो यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन है, नीचे की साइड लैंग्वेज दी गई है, जो आप लैंग्वेज सेलेक्ट करना चाहो वो कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको इसे लैंग्वेज को सेलेक्ट करके और इसे इंस्टॉल कर देना है। यहाँ पे इंस्टॉल हमने लगा दिया है। कुछ टाइम लगेगा यहाँ पे इंस्टॉल होने में और आपको वेट करना है जितना टाइम यहाँ पे लगता है। जो रियलिटी होगी वो मैं आपको इस video में दिखाऊंगा। पहले आप कुछ भी मत करो, पूरी video देखो, कोई भी चीज़ स्किप मत करो। आपको रियलिटी ही दिखाई जाएगी video के अंदर, आपको कोई भी फेक चीज़ नहीं दिखाई जाएगी। जो इस एप्लीकेशन की रियलिटी होगी वो मैं आपको video में बताऊंगा। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो रही है। सो गाइस, यहाँ पे ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुकी है सक्सेसफुली। अब इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेगी और आपको क्या-क्या जो परमिशंस हैं वो आपको अलो करनी होगी। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं ओपन।
सो गाइस, ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलता है। कट कर देना है। कट करने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, एंड्रॉयड, आईओएस और टीवी का ऑप्शन मिलता है। आपको एंड्रॉयड पे प्रेस करना होता है। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। इसे नेक्स्ट का ऑप्शन जो है दिया गया है साइड में। यहाँ पे यहाँ पे गेम की फ़ोटो दी गई है कि आप इस एप्लीकेशन से आप गेम देख सकते हैं अपने mobile के पीसी के अंदर। नेक्स्ट करना है एक बार फिर से। नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक बार फिर से नेक्स्ट करना है। यहाँ पे ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है। इस प्रकार से आपको ये एप्लीकेशन मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे पिन कोड और क्यूआर कोड का भी ऑप्शन दिया गया है। जिस प्रकार से आप कनेक्ट करना चाहो आप कर सकते हैं। पिन कोड यहाँ पे दिया गया है, क्यूआर कोड दिया गया है और यहाँ पे हम कर लेते हैं क्यूआर कोड से ही इसे स्कैन कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बार mobile की स्क्रीन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको mobile के अंदर भी यही चीज़ें देखने को मिलेगी। यहाँ पे आपको मिरर का ऑप्शन मिलेगा, प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद यहाँ पे ऊपर पिन कोड और क्यूआर कोड का ऑप्शन दिया जाएगा, जो आप सेलेक्ट करना चाहो वो कर सकते हो। उसी प्रकार से आप कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्यूआर कोड सेलेक्ट करते हैं और क्यूआर कोड से इसे जो है कनेक्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पे ऊपर आप पिन कोड से और यूएसबी से भी आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। यूएसबी का भी ऑप्शन दिया गया है। यूएसबी में आपको कुछ और सेटिंग है जो कि आपको करनी पड़ेगी, वो यहीं से ओपन हो जाएगी। एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, यूएसबी से कनेक्ट करो या फिर क्यूआर कोड से, कोई फ़र्क नहीं आने वाला। अगर आप क्यूआर कोड से इसे कनेक्ट करते हो तो आपको डाटा ऑन रखना होगा अपने पीसी और mobile के अंदर, दोनों के अंदर आपको mobile डाटा जो है ऑन रखना होगा। तो चलिए हम क्यूआर कोड से मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से हमें कनेक्ट करना है। तो यहाँ पे क्यूआर कोड पे हम प्रेस करते हैं, अलो कर देना है। अपने mobile से आपको क्यूआर कोड स्कैन करना है, अपने पीसी का जो क्यूआर कोड है अपने mobile से आपको स्कैन कर लेना है इस प्रकार से। तो यहाँ पे ये स्कैन हो चुका है और यहाँ पे आपको स्टार्ट पे प्रेस करना है और यहाँ पे स्क्रीन आ चुकी है computer के अंदर, ठीक है। अब क्या है कि इसमें एक प्रॉब्लम है जो कि मैंने पहले बताया था, जो रियलिटी होगी वो मैं आपको बताऊंगा कि जो रियलिटी है वो ही इस video के अंदर आपको दिखाई जाएगी। अगर आप mobile की स्क्रीन computer में देखते हो तो आप यहाँ पे कलर देख सकते हैं कि रेड कलर और ब्लैक कलर स्क्रीन पर आ रहा है computer के अंदर। अगर ये कलर आपको फिक्स करना है, क्लियरिटी आपको यहाँ पे देनी है, तो आपको ये एप्लीकेशन परचेज करनी होगी। ये फ्री ट्रायल में आप ये क्लियरिटी नहीं देख सकते हैं। Mobile की जो क्लियरिटी है वो पीसी के स्क्रीन पर नहीं आएगी क्लियरिटी, जो कि आप देख सकते हैं। मैंने पहले ही बताया था, जो रियलिटी होगी वो मैं आपको बताऊँगा। तो अगर आप mobile के अंदर गेम प्ले करते हो और पीसी के स्क्रीन से लाइव स्ट्रीम करते हो तो कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे ये कलर है, ये कलर अच्छा नहीं दिख रहा है, ये तो आपको भी दिख रहा है। तो अगर आपको ये लाइव स्ट्रीम करनी है तो मेरे ख्याल से आप mobile से ही लाइव स्ट्रीम कर लो, अदरवाइज़ आप इस प्रकार से अगर आप करते हो तो mobile की जो क्लियरिटी है वो भी computer के अंदर नहीं आएगी, उससे भी कम क्लियरिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। इससे अच्छा है कि आप mobile से ही कर लें। तो आपको ये video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको ये video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।